Ayodhya के ram mandir में आज पीएम नरेंद्र मोदी ने रामलला की Pran Pratishtha की। इस मौके पर देश भर में जश्न का माहौल है। साथ ही बड़ी संख्या में लोग ram mandir के लिए दान कर रहे हैं। Surat के एक हीरा व्यापारी ने Ayodhya के ram mandir के लिए सोने, हीरे और चांदी से बना 11 करोड़ रुपए का एक बहुमूल्य मुकुट भगवान राम को अर्पित किया है। Pran Pratishtha की पूर्व संध्या पर Surat के हीरा व्यापारी और green lab diamond company के मालिक Mukesh Patel ने Ayodhya स्थित ram mandir के Garbh Griha में मंदिर के ट्रस्टियों को भगवान श्री राम के लिए तैयार यह मुकुट सौंपा। Vishwa Hindu Parishad के नेता Dinesh bhai Navadia ने बताया कि green lab diamond company के मालिक Mukesh Patel ने ram mandir को सोने और हीरों जड़ित मुकुट देने की इच्छा जताई थी। उन्होंने कहा कि 5 जनवरी को नवनिर्मित ram mandir में कौन सी मूर्ति विराजमान होगी, इस बारे में तय नहीं था, इसलिए बाद में कंपनी के दो कर्मचारियों को Ayodhya भेजा गया। मूर्ति तय होते ही दोनों कर्मचारी मुकुट का नाप लेकर Surat लौटे और मुकुट बनाने का शुरू किया गया। बेशकीमती रत्नों से जड़ित है मुकुट। उन्होंने बताया कि 6 किलो वजनी मुकुट में 4.5 किलो सोने का उपयोग किया गया है। इसमें छोटी बड़ी साइज के हीरे, माणिक, मोती और नीलम जैसे बेशकीमती रत्न जड़े गए हैं। अब यह मुकुट भगवान राम के मस्तक पर शोभायमान है। Pran Pratishtha समारोह के एक दिन पहले इसे श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय को सौंपा गया, जिसकी कीमत करीब 11 करोड़ रुपए बताई गई है। 100 किलो सोने का किया दान। बता दें कि ram mandir के लिए हीरा कारोबारी दिलीप कुमार ने 100 किलो सोने का दान किया है, जिसकी कीमत करीब 68 करोड़ रुपए है। इसका उपयोग मंदिर के 8 दरवाजों पर सोने की परत चढ़ाने में किया गया है। वहीं कथावाचक और आध्यात्मिक गुरुवार मुरारी बापू ने 11.3 करोड़ रुपए का दान किया है।